दिल्ली के सरहदों पर किसानों का एहतिजाज जारी तहरीक का आज 29 रोज किसानों ने हुकुमत की बातचीत को तज्वीज को ठोक रहा है किसानों के हिमायतनाए कॉंग्रेस कॉंग्रेस के साबक सद राहूल गादी के गयादत में एहतिजाजी मार्च निकालने की तयारी सद्रे हिंद से कॉंग्रेस निज़रान करेंगे मुलाकात मेमुरेंडम दिया जाएगा श्माली कश्मीर के बारा मुला में सेक्यूरिटी फोर्सेज की कारवाई करीरी में सेक्यूरिटी फोर्सेज का सर्च उप्रेशन जारी इलाके में दो से तीन मिल्टेंटों की मौझूदगी की इतला मुल्क श्माली हिस्सों में सर्दी की शदीद लहर जारी चुला एकलान का चौथा दिन सेयाती मकाम गुल्वर्ग में नए साल की जश्म के तैयारी अदब नाज़र अभी तक की उर्दों खबरनामी के साथ मैं हूँ आसिफ रशीद और आप पेशे खबरों की तफसील बुल्टिन के शुरुबात नई दिल्ली की सबसे पहले आपको बात बताते हैं जहांपर सरहदों पर किसान डटे हैं ऐसे कबल किसानों ने हुकोमत की उस तजवीज को भी ठुकरा दिया जिसमें हुकोमत ने उनसे बातचीत की पेशकर्श की थी ताहम किसान अपने मुतालबात को लेकर डटे हैं जो हुकोमत की तरफ से कहा जारा वो मानने के लिए तैयार नहीं और दिली के सरहदों पर ये तस्वीरें आज सुभा की जब आज 29 दिन इस तहरीक का है तीनों जरीकवारीन वापस लिये जाएं वरना यहां से वापसी नहीं होगी किसान लेजरान के तरफ से आज दुबारा ऐलान कर दिया गया है सरदी की शदीद लहर कडाके की ठंड जहां पर इस वक्त दरज़ा हरारत में नुमाया कमी भी देखी जारी है दिली की सरहदों पर या फिर मुक्तलिफ इलाकों के अंदर शमाली हिस्से जहां पर जबरदस ठंड पढ़ रही है और स्पीच इन किसानों के तरफ से अब ये भी साफ कर दिया कि जो हुकुमत ने छटे दौर के बातचीत के लिए उन्हें तजवीज पेश की थी तहरीरी तोर पर उन्हें तजवीज बेजी गई थी चाबपानी का सेवा दा आएं दिली से हरो जाते हैं वे वंकरते हैं खानी-पिने का समानी लेकिंद कि आते हैं तो मैं इक बात कहूं के जम्ग पैञे हैसा संगर्षी बनिया है तो तब तक मैं एक बात जरूर को हूँ को सरकार को जितनी जल्दी हो से के इसको रद कर देना भी तो संगर्च और बढ़ा होएगा और इसका कोई दैरा नहीं है कि एक दन चलेगा दो दन चलेगा जे छे मीने भी इसंगर्च चलना पड़ा तो चलेगा जबी लोग त्यारा ह सब्सक्राइब देश त्यारा है और वर्ट की हमाएं जो सहीता वर्ट का हमें जो संयोग है वो मेरा है इसलिए सरकार को चाहिए इसको बढ़ाने की तरफ ना जाएं और जल्दी इसको हल करें तब तक संगर्च हम जारी रखेंगे हम पक्के हैं जब तक हम जो काले किन उड सब्सक्राइब नहीं करा देते देखिए सरकार से सुरुवाती दोर से बारता चल लए है और जब भी सरकार का ओफर आया हमारे को कोडिनेशन कमेटी के मेंबरान है वो सरकार से बात करने गए और सरकार को छेचार की बारता में यह समझा दिया गया कि कम से कम एक तरजन करने लिए अब्जेक्σιन उन्मस विकार की है तो यह से उन कानूनों के पुन्याद हिल जाते हैं कि वजूब खतम हो जाता लगम तो सरकार को चाहिए था कि सुटा इंकार के लिए लिकिन प्र फूल बोल्जा बत्राया कि सरक किसांद तैकरें कब बारता करना चाहते हैं इन अजय को बटकते रहें तो हमारे लोगों ने भी इत्रै किया इस तरह के वारता को बहुत है हमारे समझ में आगई है हमें सरकार की मंदा समझ में आगी है देखे आंगोलन का जो रूप है हमारे लीडर जुर्दी जाकेश ठेकेस सामने आपको बता आपको पूर से पूरत देश को बता दिया है हम शांद पूर आंगोलन करेंगे और हमें भी कोई जल्दी नहीं है किसानों का इहतिजाज एक तरफ जारी तो जरी कवानिन के खिलाफ मरकजी हुकमत पर मसलसल दबाव बढ़ रहा है और कांग्रेस पार्टी किसानों के हक में लगातार जोर शोर से आवाज भी उठा रही है जिमन में आज कांग्रेस के साब एक सदर राहुल गांदी की गयादत में एहतिजाजी मार्च निकालने की तैयारियां की जा रही थी और इस पीच थोड़ी दिर पहले कांग्रेस लीडरान की मुलाकात हुई एहतिजाजी मार्च के बाद पार्टी का एक नुमाइंदा को आज सौंपे जाएंगे और इस पीच राहुल गांदी की गयादत में कांग्रेस लीडरान का वफद सदर जमूरिया के हवाले ये मेमरेंडम करेगा और जरी कवानिन को मनसूख करने का मतालबा करेगा और किसान लीडरान के तरफ से जब तक मतालबात किये जा रहे थे उ और इस पीच आपको बताते चलें कि किसान के इस तहरीक का हिस्सा बनने के लिए कांग्रेस के तरफ से जहांपर ना सिर्फ इसके हिमायत में आने का फैसला किया बलकि एहतिजाजी मार्च के बाद जहांपर विजे चौक से लेकर राश्रपती भवन तक एहतिजाजी कांग्रेस पार्टी के सीनियर लीडरान और अराकिने पार्लिमेंट के एक वफद की मुलाकात सदरेहिंद रामनात कोविन से भी होनी है और एक मेमरेंडम उन्हें इन मांगू को लेकर सौंपा जाएगा मेमरेंडम में दो करोड जो लोगों के दस्कत हैं सेगनेचर्स हैं वो भी आज सदरेहिंद से उन्हें दिया जाएगा और स्पीच थोड़ी दिर पहले जब पार्टी लीडरान की मुलाकात हुई आगे की हिकमते अमली पर बात हो रही थी पार्टी लीडरान के तरफ से मीटिंग की गई इस मीटिंग के दौरान कांग्रस पार्टी के लीडर क्या कुछ कह रहे थे वो भी आपको सुनाएंगे और उसके बाद गुलाम नभी आजाद ने क्या कुछ कहा क्योंकि पहले दिन से लगातार इस कानौन की यतीनु जो जर्री कवानीन है मरकजी सरकार के तरफ से बनाए गए इस पर लगातार इसकी मुखालफत हो रही थे और और इस पीच जब गुलाम नभी आजाद ने लगातार इसकी मुखालफत की भी बात किये उनकी बात भी सुनाएंगे लेकिन उससे पहले आपको कॉंगरस लीडरां के रियक्शन्स बताते हैं मार्च से पहले क्या कुछ इन लीडरों का और वरकर्स का कहना था बड़ी तैय मेट कontinue no one wants to see the farmers suffering in the cold Delhi winter and at the same time no one wants to see this kind of paralysis they want to see some progress so the president can encourage the government can push the government को हम तो farmers के लिए आए हैं किसानों के लिए आए हैं ये सरकार ऐसी है जो गुंगी बहरी सरकार है गुमरा करना चाहती किसानों को उनके real मुद्धे हल नहीं कर रहे हैं प्राश्ट पती जी किसी भी मुल्क के मुखिया होते मुखिया जी को हाथ जोड़के निवेदन कि कि सब आप intervene करिए ये तो सुनने के आदी नहीं ना पार्लिमेंट में सुना ना बाहर सुना ना किसी से बात करते हैं तो आप intervene करिए ये उनको कहने आए बेशी के लिए क्या है कि सरकार हुमन राइट जो है जो पांच लाग के करीम लोग बॉर्डर पे बैठे हैं उनका वाइलेट कर रही है क्यूंकि ना तो वहां रहने का कुछ है ना सोने का कुछ है ना नहाने का कुछ है सो इससे मैं समयता हूँ कि लोगों का जो ही मुर्डर वाइलेट हो रहे हैं सरकार को अपने संग्यान में लेना चाहिए और इसका जल्दी से मसला हल करता है मैंने अगानी जी से देकर अगानी जी से देकर हम सब ने मिलकर लोग सबार राइश सबार और पार्टी अस्तर पर राज्यों में भी और दिल्ली में भी प्रियास किया कि जो कानून बना फार्टिमेंट पे वो सरसलती से ने गए उसले विपर्श का कोई सयोग नहीं है सहमिती नहीं है और कांगरस पार्टी का तो बिल्कुल कोई सहमिती नहीं है पालिमेट के अंदर जिस तरह की नदस्ता होती थी रुफसवा、 राजसवा के अंदर और विशेश रूफ से राजसवा के अंदर राजसवा के अंदर कभी भी डन में शोर नई दिम में कोई दिन पाच नहीं वपाच था ये पहली दफ़ा हम देख रहे हैं कि पिछले साल अगस से पांच अगस जब कश्मीर की स्ट्रेट होड लेली और उसको दो हिस्थों में डाउन ग्रेड करके दो सके तो पार्लमिन की जो प्रोसीजर से उसको बाला ताक रख दिया उसको फांग दिया दिल में ही पास कर दिया और किसी तरह से ये किसान बिल ये दूसरा एक बहुत बढ़ा अंडेमोकरितिक तरीके से पार्लमिन में बिल पास किये गए से सबसे पहले हमने यही कहा था के सुझाव आते सेंडिंग कमेटी फार्मर्स ग्रुक्स को लीडर्स को पूरे देश की बारी बारी बलाते उनके सुझाव इसमें होते तो आज लाखूं किसान सदकू पर नहीं होते आज दर्जनों लोग किसान इस ठंड में जो मर रहे हैं वो नहीं मरते और जो मर गें उससे बचते पहले ही इस कोईड में देश की एकानमी की ऐसी की तैसी होगी है और जो अंडाटा जो देश को पासते हैं दुनिया को नाज देते हैं हमारे देश के लिए और सरकार के लिए ये शर्म की वाज़ाएं कि वो ही आज सरकों पर भूखे बिल्ड में दो डिग्री तीन डिग्री तंपरेचर में बैद हैं सरकार कितला राज सबाह में जिस तरह से हमने सरकार को बिहे करते देखा ये दूसरी बार जैसे मैंने कहा पिछली साल और किस साथ हमेशा जब अमेंडमेंट कोई मेंबर देता है तो इस मेंबर के आगा कोई मेंबर मांगे किस ते डिवीजन होनी चाहिए मेंडेटरी है अनुवारी है रूल के अंदर पार्लिमेंट के रूल के अंदर लोग सबाह हुए आराज सबाह के रूल के अंदर के चेयर को उसे डिवीजन करने की अनुमती देनी है और सब उसमें वोट कर सकते हैं यहां शोर में हमारे तीन-चार मज़मानों हैं असाम के पी-सी-सी प्रेजरेंट यहां मौजरुत नहीं है दो-चार लोग और हमारे डी-म-के के जो लेदर है राज सबाह में पुर्ची सिवा वो खड़े थे और डिवीजन के डिवीजन मांग रहे लेकिन डिवीजन नही मांगी और बिल पास कर दिया कानों यह पहली दफाओ रिजलिशन मोग करने लिए उस हाउस में क्योंके हमारे हाउस के कुछ निम्बर लोग समा मेंते हैं उस हाउस के एंपीज को तो पता ही नहीं चला क्या हो और दूसरे दिन जो हुआ कि इतने मार्शम्स क्योटी वाले बुलाएगे सदन के अंदर जो एंपीज से दो गुना ज़ादा है अब तब हम लोगने वाकाउट किया सब पादीज ले और एंपीज साए जहां तक मुझे याद है काली ज़्यानी साल पाले मेंने पहली दफाओ कि गांदीजी की पिल्तिमा के देज़े शोभी इस भिच्छी की अंशन हुआ भोगकर तान हुआ और वहीं रात को भी सुए ये भी पहली दफाओ कि शायद हमारे किसानों को मालूम नहीं है इसके बारे में आप जहां जहां जाएं तो ये बात बताएं कि इतहास में पहली दफाओ आपके कामरेज और दूजरे लाइट कांडिज पार्टीज ने अंदर जितना लड़ सकते थे वो लड़ाई लड़ी हमने और जब उनकी स तो इस तरह से ये कानूं पास करते हैं आज लाफों में किसान और उनके समर्थ हैं बलकि करोरों के संख्या में समर्थ हैं ये चाहते हैं कि वो कानूं वापस हरिया जाएं और जो भी किसान चाहते हैं किसानों की मन्शा के हिसाब से जो भी किसान उसमें परिवर्टन चाहते हैं लेकिन कोई भी चीज जबरदस्ती से बहुत सारी कारून यहां जबरदस्ती से पास किए गए लेकिन किसानों के साथ ये जबरदस्ती देश को बहुत महँगी पड़ेगी और देश का बहुत नक्सान होगा तो अभी हम जैसे इच्छा पुथी के सभी नेमर सब पार्लिमेंट और वर्किंग कमेंडी और सीने लीड़ेस राश्पती जी के जाते और उनको मेमोरेंडम देते अभी हमने दिया था जब पार्लिमेंट ठत्म होगा अब युपक्ष की साउसे दिया था उन्हीं चीज़न को जोराएंगा यह पानूर को वापस लेना था है लेकिन पूर्ड की वज़ा से तब भी राश्पती जी ने दो तीन का पुपकी अर्मती जी और बाद में एक ही अब लोगों को अर्मती नहीं है लेकिन हम सब कांग्रेस पार्टी को रेपिसेंस करेंगी और उपन किसानों को भी रेपिसेंस करेंगी और दस्तखत भी आज जो सद्रेहिन के सामने रखे जाएंगे मुतालबा ये किया जाएगा हुकूमत पर दबाव बनाने की जो कोशिश है कि जरी कवानिन को वापस लिया जाए और सडकों पर बैठे पांच लाग के करीब किसानों की मांग सद्रेहिन के जरी हुकूमत तक पहुंचाने और कवारीन को मनसुख करने के जो अपनी बात है वो कॉंग्रेस सामने रखेगी बढ़ते हैं आगे बाद शमाली कश्मीर के जहां पर बारामला जिले में सेक्यूरिटी फोर्सिस के कारवाई चल रही है करीरी में सेक्यूरिटी फोर्सिस की जानिब से करीब चार घंटों से सर्च आपरेशन चलाया जा रहा है वानिगाम इलाका सेक्यूरिटी फोर्सेज को यहाँ पर इन्पुट्स मिली थी उस वक्त मुश्तरका कारवाई शुरू ही जमुकश्मिर पूलीस फॉज और सी आर्पेफ की जब इलाके में चंद मिल्टन्टू के मौजूद होने की खुफिया इतलाद सेक्यूरिटी फोर्सेज तक पहुँची जराय के मताबिक आलाके में एक जूर्दा धमाका भी हुआ गोलियें चलने की आवाज भी सुनाई दी गई जिसके बाद महासरे को वसी कर दिया गया और इस वक्त करीब चार घंटे हो चुके हैं सर्च ऑपरिशन इस अलाके के अंदर जारी है जमुकश्मिर पूलीस भी फोर्ज के साथ इस ऑपरिशन का हिस्सा है और दूसरी तरफ सी आर पिफ की मदद से भी इस ऑपरिशन को चलाय जा रहा है अहतियातन घरगर की तलाशी भी इस रही शुरू ही ताकि इस इस अलाके में मिल्टेटो की मौज़द्गी की जो इतलात थी ऑपरिशन के दौरान किसी आम शेहरी को नुकसान ना पहुंचे इस चीज़ का ख्याल रखते हुए इस ऑपरिशन को मज़ीद आगे बढ़ाया जा रहा है चार घंटे हो चुके हैं और ये ऑपरिशन अभी भी जा रही है तीनों जो मसल्फाज हैं दोरों मसल्फाज और उनके साथ साथ जमुकश्मिर पूलीस भी सिक्यरिटी फोर्सेस की वदद दे रही है इस अलाके के अंदर जहां पर चन्द मिल्टन्टू की मौजूदगी की इतलात मिली थी और चार घंटे लगभग हो रहा है जब ये सर्च ऑपरेशन अभी भी जा रही है बीच में धमाके की भी आवाजें सुनाई दी गई सिलाके के अंदर जोर्दा धमाका हुआ गोलियां भी चली जो इतलात मौसूल हो रही है सीधा ग्राउंड जीरो पर चलते हमारे नुमाईगी रही निसार हमारे साथ है रही क्या कुछ ताज़ा तरीन तफसिलात है ओवराल ऑपरेशन किस वक शुरू हुआ और अब लेटेस्ट अपडेट क्या है बिल्कुल और यहां पर बात करें बिल्कुल यह पटन के वानिगा मला के में यहां रात कोई कॉड़ना फुआ था सुबह सवेरे जुमी यहां पर सरच ऑफरेशन से टार्ट के गई तो वहां से गोलियों की आवाजें सुनाए देगी तक कि अगर बात करें बिल्कुल रुक रुक करें यहां पर दमागों की आवाज हो रही है अगर आप अभी भी सुन रहे हो दमागों की आवाज जारी है और यहां पर पूरे अलाके को भी मास्टे में लिया गया है जी आस्फ जी तो इस अलाके के अंदर ये क्या रहाईशी इलाका है या फिर आसपास बागात है जहां पर फोर्सेज को इतनी मुशक्कत करनी पड़ रही है करीब पांच घंटे होने वाले हैं आपरिशन अभी भी चल रहा है बिलकुल अगर इस अलाके की बात करें यहां पर रहश परीज पजीर अलाका ही है और अगर साथ में इसके यहां देखे तो इरद गिरद बागात भी है और अगर इस मकान की जहां पी यह मिल्टन्ट की छुपे होने की खबर आ रही है बिलकुल यह थोड़ा पहाड़ी के नी प्रिचे वो चुपे है क्योंकि अगर गोलियों की आवाज की बात करें गोलियों की आवाज तो भी नहीं आ रही है खाली यहां पे दमाकों की आवाज अभी सुनाए दी जाती है मजीद तक्रीबन कितना वक्त लग सकता और क्या इंटरनेट खिदमात भी मौतल रखी गई थी पहले या फिर कोई एथियातन फैसला लिया गया था नहीं बिल्कुल इंटरनेट की बात अगर करें इंटरनेट यहां पर अभी चल रहा है इंटरनेट को बंद नहीं किया गया है अलबत अलाके कि अगर बात करें बिलकुल अलाके को पूरी तरह से यहां पे कोड़नाप किया गया अगर यहां पे सियार पी आप या ट्वटी नैन आरार या पुलीस बारामला की बात करें पूरे अलाके को महसरे में लिया गया है और जो भी यहां पे रास्ते आ रहे है या जा रहे हैं। उनको सील कर दिया गया है। मैंने जो कहा कि जो ये मकान है जहाँ पर छुपे होने की खबर है ये बिलकुल वहाँ पर नीचे मकान है और वहाँ पर शायद अभी सेक्रेटी फोर्स को मुश्किला आ रहे हैं कि उस मकान के करीब पूशने में कियोंकि अगर बात करे गोलियों की गोलिया तो अभी नहीं चल रहे हैं कि rajnka unterieside से बाहर रखा गया है, अलबत ये हम कह सकते हैं, शायद ये अभी forces ही यहां से इस्तेमेल कर रहे हैं, क्योंकि अगर miltonальную की बाफिरे सुभा से अभी तक शायद ये कहने में आरा है, कि milton john אु की तरफ से अभी वहां से कोई fire नी आरा है, तो अभी शायद फोर्सेश ये आगे जाने की कुशिश कर रहे हैं जिनकी मदद से अभी ये वहाँ पे दमागों का इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि ये उस निशाने तक पूंचे जहां पर अभी मिल्टन्ट छुपे आया है राही जहां आप मौझूद है शोर्सराबा काफिये है अफरत अफरी का आलम है क्या ये शेहरी है मकामी है जिनको बाहर निकाला गया है बिल्कुल वहाँ पे जो मकानात इरिद गिरिद इसके है वहाँ पे जो भी लोग थे उनको यहाँ पे सुबह सवेरिये सुपूर्टी फोर्स ने निकाला था और अगर इस मकान की बात करें जहां पे बताया जाता है कि ये मिल्टन्ट है अगर आप मेरे पिछे इस वकी दे बताया जाता है कि उनके ये रिलेट्योग है क्यूंकि अगर उस घरिवाले की बात करें वह पताया जाता है कि वह मकान वार से बिलकुल लग थार और गर्म में जो अफराद खाना है वो घर्म मुझूद नहीं थे वो कहीं पे गए थे अब बता है जो उनके रिलेट्यूज है इस वक्त बादा अब मेरे पीछे देख रहे हो इस वक्त वो रिलेट्यूज को वहाँ से निकाला जा रहा है और जो भी इर्ध गिर्ध वहाँ पे बस्ती है उनको भी बादा जा तोर से तफसिलात ये आ रही है शुमाली कश्मीर के पटन से कि सर्च आपरेशन अभी जा रही है शेहरियों को जो इस इस इलाके के आसपा से उन्हें जरूर निकाला गया है लेकिन जो राही बता रहे थे कि जिस घर में मिल्टेंट मौजूद है वहां इतलात फोर्सिस को यह है कि यहां पहले से ये लॉक्पता घर लेकिन इसके अंदर दो मिल्टेंट हो सकते हैं और कारवाई मुश्तर का तोर पर सेक्यूरिटी फोर्सिस और जमुकश्मीर पुलिस की इस वक्त चल रही है अनिल गुपता भाई टाईजी फोर्जी सरब्रा जनरल मनुज मुकुन नर्वाने जो की लदाक पहुँचे थे और उन्होंने मश्रकी लदाक के फलकबोस पहाड़ियों पर चीन के साथ लगने वाली सरहत पर फोर्जी तयारियों का जायज़ा लिया फोर्जी सरब्रा का ये दोरा बीजिंग के साथ जो गुजश्टा साथ मां से ज्यादा आर्से से जारी फोर्जी तनाव है इस बीच ये दोरा किया है और रिचन अलाके में अगली चोक्यों पर भी हकीकी कंट्रूल लाइन की सुरतहाल का जायज़ा लिया है दोनों अफ़ाज हमने सामने खड़ी थी तब से लेकर आज साथ मां तक सुरतहाल ये है कि आज फोर्जी सरब्रा का मुस्लसल ये तीसरा दोरा है जब से ये तातुल शुरू हुआ है इस पर दिफाई तज्जिया निगार क्या कुछ कहते हैं वो भी आपको बताते हैं भारतिय सेना द्यक्ष जनरल एम एम नरव ने आज ले में फाईर एंड फ्यूरी कोर को विजिट करने के लिए गये हैं ये एक रूटीन दोरा है लेकिन चीन के खिलाफ चलतों स्टेंड आफ को देखते हुए ये दोरा काफी महतपूर्ण है इस दोरे के दोरान वो वहाँ पार सेना की ओवर और प्रिपेर्डनेस का जाहिज़ा लेंगे साथी साथ टुप्स को भी मिलेंगे और उनके रहने खाने पीने के संसादों का जाहिज़ा भी लेंगे ताकि उनको ये पता लग सके कि operation preparedness के साथ-साथ जवानों का moral कैसा है क्योंकि चीन जैसे दुश्मन को हराने के लिए हधियारों के साथ-साथ प्लैनס के साथ-साथ जवानों का होसला फजाई बहुत जरूरी है उनुशाईअ के दिन दुश्मन से ज्यादा मौसम से लड़ाई होती है और इसके जरूरी है कि तमाम संसादन जवानों को दिये जाए और उनके मनोबल को उचा रखा जाए जनरावने इसी का जायदा लेंगे और इसके लिए वो अगरिम चोक्यों का दोरा भी करेंगे चीन के लिए संदेश शाफ है कि भारत हर तौर से हर तरीके से चीन की हर दर्मी को रोकने के लिए और उसके विस्तारवाद को रोकने के लिए तयार है भारत चीन को मुह तोर जवाब देने के लिए तयार है और भारते सेना सेना द्यक्स से लेके एक छोटे छोटे सेनिक टक चीन के सिविस्तारवाद के खिलाफ डट कर खड़ी है साथी साथ ये चीनी चलिए खबरों के स्मुल्चिन में वैसे इतना ही आसिफ रशीद को एजासत दीचे